हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल रंजन STUDY INDIA ADDA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि आप लोग पता है, यहाँ पे SSC का CGL Tier-1 का दोस्तों यहाँ पे ANSWER KEY आ चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पे। और दोस्तों ANSWER KEY आने के बाद जो है इसका कौन से शिफ्टों में कौन से क्वेश्चन गलत है दोस्तों, Wrong question कौन सा है, इसके रिगार्डिंग ये वीडियो है। बहुत से स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे थे कौन से शिफ्ट में कौन सा क्वेश्चन गलत है, क्या उसका प्रॉब्लम है उस क्वेश्चन में, क्योंकि दोस्तों उसी के बेसिस पे आपको ऑब्जेक्शन भी करना होगा और ऑब्जेक्शन में रेफरेंस भी अच्छा देना होगा दोस्तों, तभी जो है वो कंसीडर किया जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। मैं एनालिसिस करके आप लोग बता रहा हूँ कौन सा शिफ्टों में कौन से क्वेश्चन गलत है, क्योंकि दोस्तों देख सकते हैं ऑफिशियल आज जो नोटिस आया है ANSWER KEY देखने के लिए दोस्तों रिस्पॉन्स शीट, तो रिस्पॉन्स शीट देखने के लिए यहाँ पे जो है ऑफिशियल नोटिस जो डाउनलोड किया वहाँ से देख सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि ये जो है दोस्तों 16/3 से यानी आज से लेकर के 21 तारीख तक जो है लास्ट डेट है रिस्पॉन्स शीट जो है इसका जो है ऑब्जेक्शन करने का ANSWER KEY का। और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 100 रुपया जो है इसको लगने वाला है दोस्तों। तो आप लोग किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो बेहिचक ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। मेरे पास कुछ एनालिसिस करने के बाद दोस्तों मेरे पास जो कुछ क्वेश्चन आया है तो उसको मैं आपको बता रहा हूँ कि ये शिफ्ट में कौन से क्वेश्चन रॉन्ग है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे, क्योंकि ये एक एजुकेशनल चैनल है दोस्तों और यहाँ पे हमेशा live classes SSC JE Tier-1 SSC के लिए और साथ ही साथ railway, NTPC group D, DRDO, MTSC सभी का क्लासेस चलते रहता है दोस्तों। और यहाँ पे जो भी क्लासेस चलता है उसका STUDY INDIA ADDA dot com में जो वेबसाइट है यहाँ पे क्लासेस का पीडीएफ भी अपलोड कर दिया जाता है, तो यहाँ से फ्री में स्टूडेंट क्लासेस का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं दोस्तों यहाँ पे कौन कौन से शिफ्ट में कौन सा क्वेश्चन गलत है। देख सकते हैं आपको दोस्तों ये जो है 5 मार्च का, का जो क्वेश्चन था, 5 मार्च को जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट थर्ड में, ध्यान से देखिएगा शिफ्ट थर्ड में क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है दोस्तों, इंग्लिश का क्वेश्चन है। यहाँ पे had should be used in place of has, had के जगह पे दोस्तों यहाँ पे had should be used in place of has के जगह पे हैड का यूज होना था, जो कि यहाँ पे रॉन्ग जो है SSC के द्वारा किया गया है। उसी की तरह से देखते हैं 5 तारीख के गौस शिफ्ट 2 में देखा गया था दोस्तों, इंग्लिश का क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है, that should come in place of then, then के जगह पे डैट का यूज होना था, जो कि यहाँ पे देन बता रहा है SSC दोस्तों, जो कि यहाँ पे गलत है, इस पे भी आप लोग ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। मैं एनालिसिस करके आप लोग बता रहा हूँ, आप लोग को किसी भी क्वेश्चन में और भी डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि कमेंट कीजिएगा तो और भी स्टूडेंट देखेंगे तो उसका जो है ऑब्जेक्शन करेंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन के लिए बहुत से स्टूडेंट कमेंट को जो ऑब्जेक्शन करेंगे तभी जो है और, और भी कंसीडर अच्छे तरीके से किया जाएगा दोस्तों। बात करते हैं 6 मार्च का, 6 मार्च 2020 को जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट 2, यहाँ पे भी दोस्तों इंग्लिश का क्वेश्चन है, क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है, देख सकते हैं question ID, denied should be used in place of डिल्यूडेड, ठीक है, डिल्यूडेड की जगह पे डिनाइड यूज होना था दोस्तों, जो कि यहाँ पे इसके द्वारा SSC के द्वारा गलत कर दिया गया। सभी क्वेश्चन मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब ऑब्जेक्शन कीजिएगा तो उसका रेफरेंस भी डिटेल्स में जरूर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे 6 मार्च का शिफ्ट 2 में दोस्तों एक और मैथ का क्वेश्चन है, देख सकते हैं क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है दोस्तों, ठीक है। SSC answer is wrong, SSC का आंसर रॉन्ग है, the correct answer below 1000, ठीक है। इस क्वेश्चन पूरा मुझे क्वेश्चन इसका नहीं पता है दोस्तों क्या क्वेश्चन था, लेकिन ये क्वेश्चन आप लोग एक बार जरूर से जरूर देखिएगा जिनका 6 मार्च का शिफ्ट 2 का पेपर था। वही 6 मार्च का शिफ्ट 2 का एक और मैथ का क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका से है eight one six one six one six nine three. इसका भी देख सकते हैं SSC answer is wrong, SSC का आंसर रॉन्ग है, the correct answer will be कुछ इस तरीका का जो ये आंसर आ रहा है ये जो है करेक्ट आंसर होगा। आप जो है क्वेश्चन आपके पास होगा तो इस शिफ्ट का जो भी स्टूडेंट है क्वेश्चन होगा तो जरूर से जरूर इस क्वेश्चन को एक बार जरूर से जरूर देखिएगा, ठीक है। और ऑब्जेक्शन जरूर से जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ऑब्जेक्शन कीजिएगा तो आपका नंबर बहुत ही अच्छा खासा बढ़ने वाली है, ठीक है। बात करते हैं सेवंथ मार्च का जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट थर्ड का रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है, देख सकते हैं क्वेश्चन आईडी है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, B is the daughter of B, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये क्वेश्चन को भी जरूर देखिएगा। 7 मार्च शिफ्ट थर्ड का क्वेश्चन आईडी ये है, रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन को भी आप लोग जरूर देखिएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सात मार्च का एक और क्वेश्चन है शिफ्ट थर्ड में मैथ का क्वेश्चन है दोस्तों। मैथ का क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है। यहाँ पे दोस्तों answer should be eight in is to one one upon three, no such option is given, ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं दिखा दिया गया था। ये क्वेश्चन को भी आप लोग एक बार जरूर देखिएगा। वही बात करते हैं दोस्तों शिफ्ट टू में भी सात मार्च के यहाँ पे मैथ का एक और क्वेश्चन है। क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है, इस क्वेश्चन आईडी को जरूर देखिएगा। Diameter is ask but the solution for the radius is given, the answer should be 350। इसका आंसर कुछ 350 होगा, इसको सोल्व जरूर एक बार कीजिएगा क्योंकि इसको इसका क्वेश्चन मेरे पास नहीं आया दोस्तों, तो ये जो है इसको एक बार जो स्टूडेंट ये जो है इस शिफ्ट में एग्जाम दिए हैं तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। वही बात करते हैं दोस्तों 9 मार्च 2020 को जो शिफ्ट 2 का जो एग्जाम, शिफ्ट 2 में मैथ का क्वेश्चन, क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है, the correct answer will be जो है माइनस टू होना चाहिए। ये क्वेश्चन को भी देख लीजिएगा, मैथ का क्वेश्चन है, ठीक है। शिफ्ट थर्ड में दोस्तों इंग्लिश का क्वेश्चन है, क्वेश्चन आईडी कुछ इस तरीका का है, Astronomy will be correct answer. इसका जो करेक्ट आंसर होगा एस्ट्रोनॉमी होगा। एक बार इस क्वेश्चन को भी देख लीजिएगा जो स्टूडेंट इस शिफ्ट में है, यानी 9 मार्च का थर्ड शिफ्ट में है तो ठीक है। ये सभी क्वेश्चन दोस्तों जिसमें एरर था तो इस, इस क्वेश्चन पे बेहिचक आप लोग ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। और भी किन्हीं शिफ्टों में कोई क्वेश्चन जो है एरर है तो उस पर अगर आपको लगता है कि आपत्ति ऑब्जेक्शन करना चाहिए तो बेहिचक कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ऑब्जेक्शन कीजिएगा तभी आपको उसका बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, क्योंकि 100 नंबर लग रहा है तो 100 रुपया जो है एक क्वेश्चन के लिए लग रहा है, तो सभी लोग मिलकर करें, क्योंकि यहाँ पे जो है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप ऑब्जेक्शन होगा तभी उसको कंसीडर किया जाता है दोस्तों। इसलिए ऑब्जेक्शन किसी भी क्वेश्चन पे लगे तो बेहिचक कर सकते हैं, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेनी है तो सिलेक्शन लेने के लिए एक दो नंबर भी इंक्रीज अगर होता है तो बहुत ही हेल्पफुल होगा रैंक में। ठीक है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे पीटी का जो एनालिसिस मैं आप लोग को जल्द ही कल जो है आप लोग को एक स्पेशल वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा कि जो है पीटी का इसका जो है कितना यहाँ पे दोस्तों प्री का कट ऑफ जाने वाले एनालिसिस भी कर रहा हूँ दोस्तों। कल तक जो है स्पेशल आप लोगों को एक्सपेक्टेड कट ऑफ का सभी यहाँ पे आपको करवाऊंगा Tier-1 का जो है कैटेगरी वाइज, तो उस वीडियो को भी लास्ट तक जरूर देखिएगा और सभी लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। और भी कोई क्वेश्चन कोई भी शिफ्ट में जो है एरर है दोस्तों, ताकि और भी स्टूडेंट उस क्वेश्चन को देख करके जो है उसको भी ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्शन करने के लिए प्रोसेस तो आपको पता ही होगा, जो है ऑफिशियल वेबसाइट से दोस्तों S S C dot N I C dot in का ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं। यहाँ पे Answer KEY के लिए यहाँ पे डाला था दोस्तों, इस पे क्लिक कीजिएगा तो जो पीडीएफ डाउनलोड होगा, तो पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो देख सकते हैं कुछ इस तरह का जो पीडीएफ डाउनलोड होता है, तो यहाँ पे जो क्लिक कीजिएगा click for candidate response sheet along with tentative answer key, इस पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो आपका ऑफिस यहाँ पे एक लिंक ओपन होगा जहाँ से आपको Answer KEY डाउनलोड होगा और वहीं से ऑब्जेक्शन भी होगा। देख सकते हैं, एक बार ध्यान से देखिएगा कि जो लास्ट डेट है 21/3/2020 है दोस्तों, 16/3 से 21/3 तक ही आप Answer KEY जो है चेक कर सकते हैं और ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए बेहतर लगा, लगा होगा दोस्तों। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को जो स्टूडेंट अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि मैं जो भी वीडियो इस चैनल पर प्रोवाइड कराता हूँ उसका पल पल का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचता रहे। और आप लोग को एक बात और मैं बता रहा हूं, उस चीज़ को ध्यान से देखिएगा। जैसे यहाँ पे जो भी क्लासेस चलती है दोस्तों, तो उस क्लासेस के लिए स्पेशल यहाँ पे जो है स्टडी मटेरियल जो है पीडीएफ के तौर पे यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाता है। देख सकते हैं ये जो है STUDY INDIA ADDA डॉट कॉम दोस्तों, यहाँ पे क्लास पीडीएफ सेक्शन में अगर आप लोग जाइएगा तो यहाँ से फ्री में क्लासेस का पीडीएफ ही डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होता है उस वो जो है एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। और यहाँ पे फ्री पीडीएफ सेक्शन में जो है railway, SSC, state bank, state police, math और सब्जेक्ट वाइज एग्जाम वाइज भी यहाँ पे पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाता है और यहाँ से फ्री में पीडीएफ को जो है डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और एक, एक बात जो यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, किसी तरह का अगर आप लोग को डाउट लगता है तो आप लोग बेहिचक ये सभी क्वेश्चन पे जो है ऑब्जेक्शन आप आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि ये सभी दोस्तों क्वेश्चन में एरर है, SSC के द्वारा एरर हो या फिर ऑब्जेक्ट ऑप्शन में एरर हो या क्वेश्चन में एरर हो, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन कर सकते हैं और इसका जो है आपको बेनिफिट हो सकता है दोस्तों, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का है, ठीक है। तो दो नंबर कहने का मतलब बहुत, अगर एक दो क्वेश्चन भी अगर सही हो जाते हैं ऐसे ऑब्जेक्शन करने पे तो आपको बहुत जो है हेल्प होगा, आंसर जो है आपको रैंक जो है ऊपर इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। और भी क्वेश्चन अगर कुछ होता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।